उदयापुर के मांडवा थाना पुलिस पर हमला करने वाले हिस्ट्रीशीटर रणिया बंबूरिया के दूसरे बेटे खात्रू को भी पुलिस ने गुरुवार शाम को गिरफतार कर लिया 25,000 रुपए इनामी आरूपी खात्रू को पुलिस ने सिरोही जिले के पिंडवाड़ा इस्थे तेलपुर से पकड़ा है खात्रू पर पुर्व में चोरी, नकबजनी, लूट, अफहरन, आगजनी और सरकारी करमचारियों पर हमला सहित करीब एक दरजन मामले दर्च है स्पी बुवन भूशन यादव के निर्देश पर पुलिस नरिक्षक सुमेड सिंग के टीम ने ये कारवाही की बतादें कि पुलिस बीते दिनों हिस्ट्री शीटर रणिया बबूरिया उसके बीते जालमचन और जाला सहित करीब साथ से जादा आरूपियों को गिरफतार कर चुकी है बतादे कि 27 अप्रेल 2023 को मांडवा थाना पुलिस के वॉंटेट अपराधी हिस्ट्री शीटर रणिया बबूरिया और उसके पुत्र खात्रू को गिरफतार करने उनके निवास पर गई थी तबी वहां घात लगाए बैठे करीब 30-35 लोगों ने पुलिस पर हमला कर दिया पुलिस पर पत्थर बाजी की और फायरिंग करते हुए उनसे राइफिल चीन दी इस हमले में मांडवा थाना दिकारी सहित 6 जवान बुरी तरह घायल हो गये थे इसके बाद पुलिस ने मांडवा शेत्र में विशेश तीम दल भेज कर आरूपियों को पकड़ने के लिए अभियान चलाया पहले इनके गुरुगों को पकड़ा गया और फिर पुलिस मुख्य आरूपियों तक पहुँच पाई